इन चीजों से बिलके बताया है जैसे हमने वोल क्रें को त्रीज में डिवाइट किया है बांट, जर्म, एंडुस्कॉम समझ में आया तो यह जो हांट कीट फ्लाट है वो होल क्रें का बना हुआ है होल क्रें मतलब उसमें तीनों चीज आयती उसमें बांट भी आएगा, जर्म भी आएगा एंडुस्कॉम भी आएगा इसलिए तो कैसा होगा हाई कोटीन कंटेंट एंड हाई फाइबर कंटेंट सबसे जादा फाइबर उसमें होगा और सौफ वीड फ्लार इससे बना इसे पेंडोस्कॉम से, ओनली एंडोस्कॉम समझ में आया तो दोनों में बहुत दिफरिंस है, यह हाई फाइबर है, हाई पूटीन कंटेंट है, एस कंपेर तू सौफ वीड फ्लार अभी हम लोग टाइपस ओ फ्लार देखेंगे, हमने तू टाइपस की फ्लार देखे, हाड़ वीड फ्लार और सौफ वीड फ्लार सी गाईज, हाड़ वीड फ्लार सबसे जादा प्रोटीन कंटेंट करेगा, त्यूंकि वो तीनों चीजों से मिलके बना है होल ग्रेंट से मिलके बना है, और यहां में देखो, सौफ वीड फ्लार, लो प्रोटीन कंटेंट क्यूंकि यह सिप एंडोस का बना है नाव, सेकेंड पॉइंट, हाई ग्लूटीन कंटेंट, जैसा हम लोगों ने देखा, यह सबसे जादा प्रोटीन कंटेंट है, सबसे जादा फाइबर कंटेंट है, जैसे मैंने तुम लोगों को बोला, हाड वीड फ्लार, पोरस और ग्रेंड फॉम में होगा, इसलिए यह स जैसे मैंने तुम लोगों को कुशन का एग्जांपल दिया, अगर मैंने चोटे-चोटे तुपड़े करके कुशन रखी है, और एक साइड में बड़े-बड़े तुपड़े करके रखी है, तो कौन सी जादा वाटर अब्सॉप करेगा, बिगर बन जादा वाटर ग्रैनूलर, कौन सी जाद सी जादा वाटर हुगा होगा, यहां पर्चोट फैम सी जादाल नौरर अगर पार कपरो ब्सॉप कौ छोड्ट होगा, तो सी जादा ही हमारा हणार हूंत्व प्रेट家र अब्सुप में यहां पर इन वीट यहां से आपध्सूव यहां सर्थ हम सबसे जाधा gluten content होगा तो हम हमेशा bread बनाने के लिए क्या यूज़ करेंगे hard wheat flour और यहां में देखो soft wheat flour में also called general purpose flour used for biscuits and cakes हमेशा यहां को biscuits and cake बनाने के लिए soft wheat flour यूज़ करेंगे low gluten content तो हम लोगों ने आज देखा types of flour and hard wheat flour और soft wheat flour अभी हम लोग देखेंगे कौन सी चीज़ के लिए कौन सा flour यूज़ होने वाला है अभी सबसे पेरे हम लोग देखेंगे whole wheat flour number one types of flour it uses जैसे इसके नाम से समझ में आ रहा है whole wheat flour किसका बना होगा हम अभी उसके uses देखेंगे कि वो किस किस लिए use होता है जैसे कि यहां पे लिखा हुआ है it is used for हमारे जितने भी चपाती होती है बेकरी में ब्रेट्स होते है वह सारी चीज़ों के लिए हम लोग होल wheat flour यूज़ करेंगे जैसे कि हमारे ब्रेट होगे ब्रेट में बहुत सा ही white bread होती है ब्राउन ब्रेट होती है जितनी भी ब्रेट्स है वो हम लोग whole wheat flour जिसको हमने क्या बोला है हाड wheat flour ही बोला है समझना आया प्लीज़ आप डाउं uses उसमें लिखते चाहों कि इसके लिए यूज़ होने वाला है इस फेरी इंपॉर्टेंट हमको पता होना चाहिए कौन से फ्लाइर का क्या यूज़ है किस पॉपर्स के लिए वो यूज़ होने वाला है तो सबसे पेदे हमने whole wheat flour देखा सेकें हम लोग देखेंगे ब्रेड फ्लाइर ब्रेड फ्लाइर ब्रेड फ्लाइर नाम से ही समझने आ रहा है जितने लिए ब्रेड आइटम्स के लिए हम लोग ब्रेड ब्रेड फ्लाइर यूज़ करेंगे ना soft होगा ना hard होगा वो बीचवा होगा जो ग्रेड फ्लाइर फ्लाइर नेक्स हम लोग देखेंगे all-purpose flour जैसे इसके नाम से ही समझ में आ रहा है all-purpose flour याने हम सारी चीजों के लिए यूज कर सकते हैं लाइक इंडियन चपाथी बनाने के लिए यूज कर सकते हैं केक्स बनाने के लिए ब्रेड बनाने के लिए बिस्किट्स और कुकी बनाने के लिए हरब केक्स बनाने के लिए पेस्टिस बनाने के लिए all-purpose flour है ये मतलब हम हर जग़ पे यूज कर सकते हैं अगर मेरे पास whole wheat flour नहीं है तो मैं छोड़ दूँगी, bread flour नहीं है तो मैं छोड़ दूँगी, मैं उसकी जेके पर क्या यूज करूँगी, all-purpose flour जो हम सब के घर में available होता है, समझ में आ रहा है, हम सब के घर में all-purpose flour होता है, जिसको हम लोग मैडा बोलते है, क्या बोलते है, म मैडा, समझ में आया, जिसको हम white wheat flour बोलते है, जिसको मैडा बोलते है, जो all-purpose flour है, हर चीज हम उससे बना सकते है, next is cake flour, write down fourth number cake flour cake flour, अभी तक हम ने ये जो flour देखिये, ये सब hard wheat flour थे, लेकिन जो cake flour है, वो कौन सा है, soft wheat flour, right down there, soft wheat flour soft wheat flour, क्यों cake flour, soft wheat flour है, क्योंके cake बनाने के लिए हमको जादा gluten content नहीं चाहिए, इसलिए हम लोग केक बनाने के लिए हमेशा soft wheat flour यूज करते हैं, हम लोगों ने देखा था, difference देखा था, heart wheat में और soft wheat में, उसमें सबसे नीचे दिखा हुआ था, use for cakes and biscuits तो same यहाँ पर cake flour, soft wheat flour होगा, जो low gluten content होगा, as compare to other flour, other flour यहने whole wheat flour होगया, bread flour होगया, इन सबसे low gluten, less gluten content, soft wheat, bread, अपने cake flour में होगा, okay, next दिखो, self-raising flour self-raising flour हम सबके घर पे self-raising flour भी मिलता है, जैसे यह हूँ का आटा, जो हम लोग हर चीज के लिए use करते हैं, अगर बेरे घर में मैदा नहीं है, तो मैं क्या use करूँगी, self-raising flour flour means, soft, यह भी soft, इसके अंदर soft raising flour के अंदर आएगा, जो हम लोग हर चीज के लिए use कर सकते हैं, for example, biscuits, biscuits, cookies, mommy लोग घर पे अगर biscuit बनाती है, तो उनको पता नहीं होता है, क्या use करना है, तो वो लोग self-raising flour जो हमारे घर का आटा होता है, वो लोग भोई use कर लेते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, अगर cake flour है, तो के के लिए cake flour ही use करना चाहिए, right, हम लोग self-raising flour भी use कर सकते हैं, जो low gluten content है, इसमें भी इतना gluten नहीं होता है, ठीक है, जैसे whole wheat grain में होता है, right, next लिको pastry flour, pastry flour नाम से ही समझ में आ रहा है, किसलिए use होगा for making different types of pastries, सारे pastries बनाने के लिए हम लोग pastry flour use करेंगे, next is semolina, आप लोग को पड़ता है, semolina यहने क्या होता है, क्या होता है, very good, rava, सब में rava देखा है, सूजी इसको हम लोग हिंदी में बोलते है, rava और सूजी, कैसी होती है, वो किस से बनी हुई है, वीड से बनी हुई है, जो अपना वीड करनल है, गेहू है, वो उसी का बना हुआ है, जो granule form जा मशीन से हम निकालते हैं, तो एक साइब में हमको सूजी भी मिलती है, जिसको हम लोग क्या होते है, सेमोलीना, तो सेमोलीना का यूज़ भी हम केक्स काफी लोग होते है, जो सेमोलीना का यूज़, बिस्किट सेंड केक्स पनाने के लिए करते है, मैकरून, जिसको हम लोग क्या करते है, आड करते है, फ्लार के साथ, समझ में आया जो हमारा all-purpose flour है, जिसको मैडा बोलते हैं उसके साथ semolina को mix करके और जो भी macaroon हम बना रहे हैं उसके साथ add करके, mix करके butter के साथ mix करके हम क्या करते हैं, macaroon और ये सब बना सकते हैं समझ में आया, और ये बहुत सारी चीजों में बेकरी में यूज किया जाता है तो हमने अभी types of flour और उसके uses देखे कि कौन सा flour किसके लिए useful है, समझ में आया अभी हम लोग देखेंगे types of sugar